जय हिंद दोस्तों, I welcome you all to Simplified Astrology. My name is Sumit Batra. आज मैं आपको कुछ कुंडलियों का एनालिसिस करवाऊंगा। हालांकि अभी बहुत कुछ सिखाना रह गया आपको, बट जितना भी हमने अभी तक सीखा है उसी के बेस पर हम आज एनालिसिस करेंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ और जानकारी देना चाहता हूँ प्लैनेट्स और हाउसेज के बारे में कि नौ ग्रहों में से कुछ ग्रह नैसर्गिक शुभ ग्रह होते हैं, मतलब नेचुरल बेनिफिक प्लैनेट्स होते हैं, और कुछ ग्रह नैसर्गिक पापी ग्रह होते हैं, मतलब नेचुरल मैलेफिक होते हैं। पहले जान लेते हैं शुभ ग्रहों को। सबसे ज़्यादा शुभ ग्रह है गुरु और फिर शुक्र। उसके बाद आता है चंद्रमा, जो हमेशा शुभ नहीं रहता। कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि जब चंद्रमा बढ़ रहा हो, यानी शुक्ल पक्ष का चंद्रमा हो और उसमें व्यक्ति का जन्म हुआ हो, तो उसका चंद्रमा कुंडली में शुभ माना जाएगा, और अगर कृष्ण पक्ष में कोई व्यक्ति पैदा हुआ है तो उसका चंद्रमा पापी माना जाएगा। लेकिन मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं रखता। जो मेरी पर्सनल ऑब्जर्वेशन रही है उसमें मैंने ये नोटिस किया है कि जो व्यक्ति पूर्णिमा के आसपास पैदा हुआ है, चाहे वो कृष्ण पक्ष में ही क्यों ना पैदा हुआ हो, उसका चंद्रमा शुभ है, और जो व्यक्ति अमावस्या के आसपास पैदा हुआ है उसका चंद्रमा पापी है। इसको इस तरीके से समझो कि शुक्ल पक्ष की अष्टमी से लेकर कृष्ण पक्ष की सप्तमी तक चंद्र शुभ होगा और कृष्ण पक्ष की अष्टमी से शुक्ल पक्ष की सप्तमी तक पापी होगा। आप कभी इस बात पर गौर करना कि जो लोग मानसिक तनाव से जूझ रहे होते हैं वो लोग अमावस्या के दिन कुछ ज़्यादा ही तनाव में आ जाते हैं। अब बात करते हैं पापी ग्रहों की। शनि, मंगल और सूर्य पापी ग्रह माने गए हैं, और समुद्र मंथन के बाद राहु और केतु की एंट्री हुई तो वो भी पापी ग्रह की श्रेणी में आ गए। अब एक ग्रह रह गया जिसकी मैंने बात नहीं करी, that is बुध यानी मरकरी। मरकरी एक न्यूट्रल प्लैनेट है, इसके ऊपर संगति का असर होता है। अच्छी संगति में रहेगा तो अच्छा हो जाएगा, बुरी संगति में रहेगा तो बुरा हो जाएगा। मतलब शुभ ग्रह के साथ बैठेगा तो शुभ फल देगा और पापी ग्रह के साथ बैठेगा तो बुरे फल देगा। अब आ जाओ कुंडली पर। इसमें जो घर सेंटर में है, पहला, चौथा, सातवां और दसवां, इन घरों को केंद्र बोला जाता है और ये बहुत शुभ घर होते हैं। और इनसे भी ज़्यादा शुभ घर होते हैं पहला, पांचवा और नौवां। इनको हम त्रिकोण बोलते हैं। पहले घर को केंद्र और त्रिकोण दोनों बोला जाता है, इसलिए ये घर बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आ जाओ दुष्ट स्थानों पे, जो हैं छठा, आठवां और बारहवां घर। ये घर सबसे बुरे होते हैं। किसी भी इंसान के जीवन में सिर्फ सुख ही सुख नहीं हो सकता, वो इसीलिए क्योंकि छः, आठ और बारह अपना काम करेंगे ही करेंगे और कुछ ना कुछ तकलीफ ज़रूर लाएंगे सभी के जीवन में। अब इस कुंडली को देखिए, ये एक लड़की की कुंडली है जिसका जन्म हुआ था 5 मई 1999 को सुबह के ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर दिल्ली शहर में।
इनकी कुंडली में आप देख सकते हो कि फर्स्ट, फोर्थ, सेवंथ और टेंथ हाउस, मतलब केंद्र के सभी घरों में सभी पापी ग्रह आकर बैठ गए और एक भी शुभ ग्रह केंद्र में नहीं आया और एक भी पापी ग्रह केंद्र से बाहर भी नहीं गया। तो हम इजीली प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि इस लड़की की उम्र ज़्यादा नहीं है और इसकी मृत्यु 11 अक्टूबर 1999 को ही हो गई थी, जब ये सिर्फ छः महीने की थी। अगर ऐसे कॉम्बिनेशंस वाला व्यक्ति लंबा जी भी जाए तो उसको बचपन से ही कई सारी बीमारियों और दुर्घटनाओं का सामना करना पड़ेगा। चलिए अब एक और कुंडली का एनालिसिस करते हैं। मैंने आपको राशियों के स्वामियों को याद करने के लिए कहा था। अगर आपने याद करे होंगे तो बहुत आसानी से आप इस कुंडली को समझ जाएंगे। ये कुंडली है एक व्यक्ति की जिसका जन्म 30 जनवरी अठारह को हुआ था, रात के आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर न्यूयॉर्क सिटी में, अमेरिका में। कन्या लगन की कुंडली है, मतलब फर्स्ट हाउस में सिक्स्थ राशि आई है। उसका स्वामी होता है मरकरी और वो चला गया सिक्स्थ हाउस में, जो कि एक बुरा घर है और बीमारियों को रिप्रेजेंट करता है। अब क्योंकि लग्न का स्वामी बुध सिक्स्थ हाउस में आया है तो मतलब इनको बुध से रिलेटेड बीमारी होना स्वाभाविक है। मैंने आपको बताया था कि बुध होता है हमारा ब्रेन, तो इनको ब्रेन से संबंधित बीमारी हो सकती है। जब ये उनतालीस साल के थे तब इनको पैरालिसिस का स्ट्रोक आया। इनकी लोअर बॉडी ने हमेशा के लिए काम करना बंद कर दिया और ये जीवन भर के लिए व्हीलचेयर पे आ गए। आपको ये पता होना चाहिए कि पैरालिसिस की प्रॉब्लम ब्रेन में स्ट्रोक आने की वजह से ही होती है। दो तरह के स्ट्रोक होते हैं, इस्केमिक स्ट्रोक और हेमोरेजिक स्ट्रोक। दोनों ही पैरालिसिस के लिए जिम्मेदार होते हैं। इस्केमिक स्ट्रोक में आपके ब्लड वेसल्स जो भी ब्रेन की तरफ जाते हैं उनमें ब्लॉकेज क्रिएट हो जाती है और ब्रेन के उस पार्ट में ब्लड नहीं पहुंच पाता और वो हिस्सा डेड होना शुरू हो जाता है। हेमोरेजिक स्ट्रोक में ब्लड वेसल रप्चर हो जाती है, मतलब नस फट जाती है और ब्रेन के उस एरिया में खून फैल जाता है और वो एरिया डेड होना शुरू हो जाता है। लेफ्ट में इस्केमिक स्ट्रोक का एमआरआई है और राइट में हेमोरेजिक स्ट्रोक का एमआरआई है। तो पैरालिसिस के लिए ब्रेन और ब्लड जिम्मेदार हैं, मतलब मरकरी और मार्स जिम्मेदार हैं। मरकरी डिसीज के हाउस में ही बैठा है, सिक्स्थ हाउस में, और मार्स स्वामी बना है क्रॉनिक डिसीज के हाउस का, यानी एट्थ हाउस का। और फिर मार्स एट्थ हाउस का स्वामी होके चला गया टेंथ हाउस में और उसमें राशि फिर मरकरी की ही आई। बताया था ना थ्री नंबर का स्वामी मरकरी होता है। तो मरकरी और मार्स ने मिलकर इन्हें पैरालाइज कर दिया। अब आप ओवरऑल देखो कि केंद्र के सभी घरों के स्वामी बुरे घर में बैठे हैं। फर्स्ट और टेंथ का लॉर्ड मरकरी सिक्स्थ में बैठा है और फोर्थ और सेवंथ का लॉर्ड जुपिटर एट्थ में बैठा है। तो हमें ये बात समझ में आती है कि इस इंसान का जीवन कई प्रकार की बीमारियों से भरा होगा।
अब मैं आपको इनकी बीमारियों के बारे में बताता हूँ। इन्होंने अपने जीवन में काफ़ी लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम्स झेली हैं, जैसे कि रेस्पिरेटरी फेलियर, अल्सर्स, टांगों की नसों में क्लॉट जमना, malnutrition, urinary tract infection, urethra और ब्लैडर में इंजरी, यहाँ तक कि एक बार तो इन्हें दो हफ्तों तक यूरिन ही पास नहीं हुआ था, तब इनको कैथेटराइजेशन कराना पड़ा था। कैथेटराइजेशन होता है कि जिसमें आपके यूरेथ्रा से पाइप डाला जाता है ब्लैडर तक और फिर सारा यूरिन ड्रेन किया जाता है। यूरेथ्रा की प्रॉब्लम इनको क्यों हुई, आओ एस्ट्रोलॉजी के माध्यम से समझते हैं। हमारे यूरेथ्रा को रिप्रेजेंट करता है सेवंथ और एट्थ हाउस। सेवंथ हाउस में पाइसिस राशि आई है, जिसका लॉर्ड होता है जुपिटर, और वो बैठा है बहुत ही खतरनाक हाउस में, दैट इज एट्थ हाउस, और बैठा भी है अपने एनिमी सैटर्न के साथ। अब सैटर्न जो कि सिक्स्थ हाउस का भी लॉर्ड है, वो जुपिटर पर तो अफेक्ट डालेगा और एट्थ हाउस को भी वीक करेगा, क्योंकि सैटर्न एरीज राशि में नीच हो जाता है, उसको एरीज में रहना बिल्कुल नहीं पसंद। सैटर्न फंस गया एक तो एनिमी साइन में और तो और अपने एनिमी जुपिटर के साथ, तो इससे सेवन्थ हाउस और एट्थ हाउस कंप्लीटली डैमेज हो जाते हैं। इसलिए इनको यूरेथ्रा में इन्फेक्शन भी हुआ और वहाँ इंजरी भी हुई। अब दोस्तों बाहर निकलते हैं मेडिकल एस्ट्रोलॉजी से, नेगेटिव बातें बहुत कर ली, अब कुछ पॉजिटिव देखते हैं। एक ऐसी कुंडली जो पर्सनली मुझे बहुत पसंद है, इनका जन्म हुआ था 22 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को दोपहर के दो बजे वडोदरा शहर में, जो कि है गुजरात में। मैं उम्मीद करता हूं कि इन सज्जन को आप जानते होंगे। So ladies and gentleman, please welcome the great YouTuber from India, Bhuvan Bam. India के किसी कोने में चले जाओ, शायद ही कोई ऐसा यंग जनरेशन का इंसान होगा जो इन्हें नहीं जानता होगा। आइए इनकी कुंडली का एनालिसिस करते हैं। लग्न में वीनस द्वारा रूल किया हुआ टॉरस साइन आया है, जो अपने आप में एक क्रिएटिव साइन है। फिर इसमें आ गया मून, वो भी शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि का, मतलब पूर्णिमा के बहुत पास। मून जब भी फर्स्ट हाउस में आता है तो ऐसे व्यक्ति को बहुत टैलेंटेड बनाता है और इनमें मल्टीटास्किंग की एबिलिटी भी होती है। अलग-अलग काम को अकेले संभाल सकते हैं। और इनका चंद्रमा तो फर्स्ट में आया और साथ में एग्जॉल्टेड भी हो गया, मतलब उच्च हो गया। उच्च और नीच का कंसेप्ट मैं आपको बाद में सिखाऊंगा। अब इतना जान लो कि बारह राशियों में से मून सबसे अच्छा परफॉर्म करता है टॉरस में, और अपनी खुद की राशि कैंसर में इतना परफॉर्म नहीं करता जितना ये टॉरस में अच्छा परफॉर्म करता है। अब देखो कि केंद्र और त्रिकोण के स्वामी कहाँ बैठे हैं। फर्स्ट हाउस का लॉर्ड वीनस गया सबसे शुभ घर नाइन्थ हाउस में, फोर्थ हाउस का लॉर्ड सन भी गया नाइन्थ हाउस में, फिफ्थ हाउस जो कि त्रिकोण है उसका लॉर्ड भी मरकरी गया नाइन्थ हाउस में, फिर सेवन्थ हाउस का लॉर्ड मार्स भी गया नाइन्थ हाउस में। तो देखा आपने कितना बेहतरीन राजयोग बन रहा है।
और चार प्लैनेट्स आने की वजह से नाइन्थ हाउस कितना ज़्यादा स्ट्रांग हो गया। और मैंने आपको बताया था नाइन्थ हाउस हमारा लक होता है, तो Bhuvan Bam का लक कभी इनका साथ नहीं छोड़ सकता। एक बार नाइन्थ हाउस के लॉर्ड पर भी नज़र डाल लेते हैं, जो कि है शनि, और वो चला गया टेंथ हाउस में, that is केंद्र में, और वो भी अपनी खुद ही की राशि में। अब एक बात और नोट करिए कि सेकंड हाउस जो कि वेल्थ का होता है और हमारी स्पीच का भी होता है, और सेकंड हाउस का लॉर्ड मरकरी बना जो खुद स्पीच का ही कारक है, और वो चला गया नाइन्थ हाउस में, जिससे सेकंड हाउस की भी स्ट्रेंथ बढ़ गई। इसलिए ये अलग-अलग करेक्टर्स की आवाज़ें निकाल लेते हैं और ये बहुत अच्छी सिंगिंग भी कर लेते हैं। सेकंड हाउस मजबूत होने की वजह से इन्होंने बहुत कम उम्र में ही काफ़ी ज़्यादा वेल्थ इकट्ठी कर ली। इनके टेंथ हाउस में देखिए शनि बैठा है, जो दो अच्छे घरों का स्वामी है, नाइन्थ और टेंथ हाउस का, और बैठा भी है टेंथ हाउस में। जिनकी भी कुंडली में टेंथ हाउस में शनि बैठता है मजबूत होकर, ऐसे लोग सोशल वर्क बहुत करते हैं और Bhuvan Bam एक्चुअल में काफ़ी सोशल वर्क करते हैं। अपनी इनकम का वो काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट यूज़ करते हैं फूड और मिल्क प्रोवाइड करने में स्लम्स में, और कई जगहों पर वो डोनेशन भी करते हैं, जैसे sanitary workers, transgender community, dog shelters, blind organisations और माइग्रेंट्स की भी काफ़ी हेल्प करते हैं। और भी कई जगहों पर वो डोनेट करते हैं। ऐसी भावना उनके अंदर शनि लेकर आया टेंथ हाउस में बैठकर। चलो एक बार हम इनके हाथों का भी एनालिसिस कर लेते हैं। ये आपकी स्क्रीन पर Bhuvan Bam के हाथों की तस्वीर है। आर्टिस्टिक और क्रिएटिव टैलेंट हम देखते हैं वीनस माउंट से। हाथ के इस पोर्शन को हम वीनस माउंट या शुक्र पर्वत भी बोलते हैं। इनके हाथ पर आप देखो कि शुक्र पर्वत कितना ज़्यादा फूला हुआ है, जिससे हमें पता चलता है कि इनके मल्टी टैलेंट और क्रिएटिविटी के बारे में। अगर हमें इनका म्यूजिक टैलेंट देखना हो तो हम देखेंगे इनकी लिटिल फिंगर को, जो कि सिग्निफिकेटर होती है मरकरी की। वो अच्छी खासी लंबी है और बाकी फिंगर से सेपरेटेड है, मतलब नेचुरल गैप है इनके बीच में। इसलिए मरकरी इनके कम्युनिकेशन स्किल्स को बिल्कुल एक्सीलेंट लेवल पर लेकर जाता है। इस फिंगर से हम इनके वोकल स्किल्स देख सकते हैं। अब इतने अलग-अलग करेक्टर्स को एक ही इंसान प्ले कर रहा है और ये हर किसी के बस की बात नहीं है। और इनके हर करेक्टर की अपनी अलग पहचान है। भुवन, भंचोड़ दास, समीर फुद्दी, टीटू मामा, बबलू, जानकी, मिसेस वर्मा, अदरक बाबा, मिस्टर होला, पापा माकीचू, detective Manglu, doctor Sehgal, Babli sir, इतने सारे करेक्टर्स इन्होंने अकेले परफॉर्म करे और इन सब की अलग पहचान भी बनाई। इस फिंगर गैप से हमें यह भी पता चलता है कि ये अपने काम को लेके कितने पैशनेट हैं। इनको पता है कि ये ऐसा कंटेंट बना रहे हैं जिससे इनको सामना करना पड़ेगा क्रिटिक्स का। फैमिलीज भी ये देखेंगी, ऑर्थोडॉक्स लोग भी हैं, सीनियर सिटीजन्स भी हैं। इन सब कम्युनिटी के लिए ये कंटेंट अप्रोप्रिएट नहीं है, बट इन्होंने किसी की परवाह नहीं की। ये चीज़ हमें पता चलती है अनामिका और कनिष्ठा उंगली के बीच के नेचुरल गैप से।
अब कई प्रकार की फिंगर टिप्स होती हैं। जिसकी फिंगर टिप बहुत पॉइंटेड होती है वो इंसान बहुत इंट्यूटिव होता है, पर जैसे जैसे ये ब्रॉड होती जाती है तो ये बताती है कि उतना ही इंसान डायनामिक होता जाएगा। अब Bhuvan Bam की फिंगर टिप्स पर गौर करो कि ये कितनी ज़्यादा ब्रॉड हैं, तो इससे हमें पता चलता है कि ये कितने ज़्यादा डायनामिक और एनर्जेटिक हैं। हार्ट लाइन के कुछ फीचर्स जान लीजिए। अगर ये जुपिटर माउंट यानी इंडेक्स फिंगर तक जाती है तो ये आपको बहुत आइडियलिस्टिक बनाती है, और अगर ये दोनों फिंगर्स के बीच में ख़त्म हो तो ये आपको काफ़ी प्रैक्टिकल बनाती है। बट अगर ये सैटर्न माउंट यानी मिडल फिंगर के ठीक नीचे ख़त्म हो तो ऐसे इंसान बहुत ही ज़्यादा पैशनेट होते हैं और कभी भी भावनाओं में ना बहने वाले इंसान होते हैं, और इन्हें अपनी पर्सनल लाइफ में इंटरफेरेंस बिल्कुल पसंद नहीं होता। और ये हम क्लियरली Bhuvan Bam के हाथ में देख सकते हैं कि उनकी heart line exactly middle finger के नीचे ख़त्म हो रही है। इनकी हेडलाइन बिल्कुल स्ट्रेट है जो इन्हें काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट बनाती है। हाथ का ये पोर्शन देखना अब आप Bhuvan Bam का, ये पोर्शन इनका बहुत पॉइंटेड है और एक नोक टाइप स्ट्रक्चर बना रहा है। यहाँ से इनकी स्ट्रॉन्ग इमेजिनेशन देखी जा सकती है। जिस लेवल तक ये सोच सकते हैं किसी आम इंसान की सोच वहां तक नहीं पहुंच सकती। मैं इनकी कुंडली में अच्छे से देख पा रहा हूं कि इनका फिल्म इंडस्ट्री से नाता बन पा रहा है, क्योंकि फिफ्थ हाउस का लॉर्ड नाइन्थ हाउस में गया और वो भी वीनस के साथ, और राहु सेवन्थ हाउस में बैठा है। सेवन्थ हाउस मासिस को भी रिप्रेजेंट करता है और राहु बैठा भी मून के ठीक सामने है, तो ये आगे चल के आपको बिग स्क्रीन पर भी नजर आ सकते हैं। हालांकि इन्होंने एक शॉर्ट फिल्म में भी काम किया था प्लस माइनस में, जिसमें इनको फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला था। कई वेब सीरीज में भी ये काम कर चुके हैं। मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से इनकी रफ्तार रुकने वाली नहीं है, बल्कि इन्होंने अभी और काफ़ी बड़े-बड़े मुकाम हासिल करने हैं ज़िंदगी में। आज मैंने जितना भी एनालिसिस कराया आपको, वो सब उन्हीं कंसेप्ट के बेसिस पर कराया जो मैं आपको सिखा चुका हूँ। मैंने अभी दृष्टि, गोचर, महादशा इन सब की बात नहीं करी। धीरे-धीरे हम बहुत कुछ सीखेंगे और एक उत्तम एस्ट्रोलॉजर बनने की कोशिश करेंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो आपको तो मुझे गुरु दक्षिणा ज़रूर देना, वीडियो को लाइक करके, शेयर करके और चैनल को सब्सक्राइब करके। जल्द ही मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।